सरकार द्वारा तय निधि वितरण सूत्र के आधार पर ही सभी जिलों को दी जाएगी। ऐसे में nagpur या विदर्भ के अन्य जिलों को जिला नियोजन समिति के तहत कम निधि देकर विकास कार्य को रोकने के आरोप बेबुनियाद है। यह बात उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कही। विभागीय आयुक्त कार्यालय में आयोजित डीसीपी की बैठक के बाद कहा कि पिछली सरकार के तत्कालीन वित्त मंत्री ने राज्य के लिए तय निधि वितरण सूत्र से बाहर जाकर कुछ जिलों के हक की निधि छीनकर nagpur, चंद्रपुर, वर्धा और सिंधुदुर्ग जैसे कुछ चुनिंदा जिलों को दे दी थी, लेकिन हम ऐसा नहीं कर सकते। तय सूत्र के अनुसार ही विकास निधि दी जाएगी। अब किसी के मुंह का निवाला छीनकर दूसरे को नहीं दे सकते।
एकवीस बावीसच्या करता जे सूत्र ठरवलेलं होतं त्यापेक्षा थोडंसं अधिकचं देण्याचा प्रयत्न केला. दीडशे कोटी रुपये त्यांना आर्थिक वर्ष सन दोन हजार एकवीस बावीसच्या करता. हा फक्त जिल्हा वार्षिक योजना सर्वसाधारण, ह्याच्यामध्ये आदिवासी विभाग नाही आहे, ह्याच्यामध्ये सामाजिक न्याय विभाग नाही आहे. त्याचबरोबर गडचिरोलीला नक्षलग्रस्त जिल्हा असल्यामुळं आकांक्षित जिल्हे आहेत. आपल्या महाराष्ट्रामध्ये चार जिल्हे आकांक्षित म्हणून ओळखले जातात. एक गडचिरोली, दुसरा नंदुरबार, तिसरा उस्मानाबाद आणि चौथा वाशिम. त्याच्यामुळे इतर जिल्ह्यांच्यापेक्षा त्याला आम्ही जास्तीचा निधी देतच असतो आणि त्या सगळ्या निधी आणि नक्षलग्रस्त जिल्हा असल्यामुळं ह्या सगळ्याचा विचार करून
उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ने पर सरकार जिलों को अतिरिक्त फंड के लिए भी तैयार है। नियमानुसार nagpur जिलों को विभिन्न विकास कार्यों के लिए 300 करोड़ की निधि दी जानी चाहिए, लेकिन पिछले वित्त वर्ष में हमने 100 करोड़ रुपए अधिक दिए, यानी nagpur जिले को कुल 400 करोड़ रुपए की निधि सरकार की ओर से उपलब्ध कराई गई। हमने पहले भी कहा कि विकास योजना के लिए सरकार की ओर से कोई आड़ंगा या रुकावट नहीं है।
अ, काही राज्यातल्या इतर जिल्ह्यांचा, अ, निकषाप्रमाणे निधीचं सूत्र जे असतं त्या सूत्राप्रमाणे त्यांना निधी न देता त्यांचा कट केला आणि सिंधुदुर्ग, त्याच्यानंतर nagpur, त्याच्यानंतर चंद्रपूर, वर्धा अशा काही ठराविक जिल्ह्यांना तो निधी वाढवून दिला. तर त्याच्याबद्दल मी मागे पण सभागृहामध्ये उत्तर दिलेलं होतं त्याचं आणि मी आकडेवारीने ते सिद्ध करून दिलं होतं. तरी पण आज nagpur शहरातलं शिष्टमंडळ मला भेटलं, ते घोषणा पण खाली देत होते. मी नंतर जिल्हाधिकाऱ्यांना आणि विभागीय आयुक्तांना म्हटलं की इथं जे घोषणा द्यायचं ठिकाण नाही आहे, लोकशाही मार्गाने त्यांना काही बोलायचं ते बोलू शकतात.
बैठक के दौरान भारतीय जनता पार्टी के विधायकों और अन्य नेताओं द्वारा विभागीय आयुक्त कार्यालय परिसर में सरकार के खिलाफ नारेबाजी पर उन्होंने कहा कि सरकार ने कोई विकास कार्य नहीं रोका है। नारेबाजी कर रहे नेताओं ने मुझे ज्ञापन सौंपा है। मैंने उनसे कहा कि वे सभी मुंबई आए और उनकी शिकायतों को लेकर संबंधित विभाग के मंत्रियों, यहाँ के विधायकों और अधिकारियों की बैठक करेंगे। चर्चा के दौरान पता करेंगे कि आखिर किन वजहों से जारी विकास कार्यों में अड़ंगा लग रहा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news, nagpur.